देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
राम राम। चौपाल देख वाला सभी बहन भाइयों को घणो घणो स्वागत है। दर्शक भाइयों जी कि आप जाना कि चौपाल का माध्यम से आप अपने सामाजिक, आर्थिक, व्यक्तिगत समस्या, समाधान, सुझाव, विकास सभी चीज़ों पर बातचीत करता रहा। आज भी आप बात कर सकते अपने खुद के लिए, अपने परिवेश के लिए। अपन जी के पता है कि अपन जाना कि स्वच्छता के साथ में स्वच्छता को एक गहरो रिश्ता है। क्या लोग कहें कि जो स्वच्छ है वो ही स्वस्थ है और जो स्वस्थ है वो स्वच्छता के साथ जुड़े हुए है। आज ई विषय पर अपने साथ में बात करवाते कि जो आपने स्वच्छ राजस्थान, स्वच्छ स्वस्थ राजस्थान, ई विषय पर आपने साथ बात में कर, बातचीत करवाते अपने साथ में हाजिर है जसमीत सिंह जी संधू साहब, सीईओ जिला परिषद जयपुर। संधू साहब, का कार्यक्रम में आपको घणो घणो स्वागत है। राम राम।
सर नमस्कार सर।
संधू साहब कहे कि पहलो सुख निरोगी काया, पहलो सुख निरोगी काया, ये चीज़ आटे जरूरी है कि आप अपना काया ने निरोगी रखा, निरोगी रखा तो स्वच्छता को भी एक अंतर संबंध बहुत गहरा है। आपने दर्शक भाइयों से आप पहली बातचीत ठीक शुरू करना चाह रहे हैं कि स्वच्छता का ही है, आप एक मैसेज अपना दर्शक भाइयों से बात करना चाह रहे हैं।
सर, इस स्वच्छता एक सर्वव्यापी साफ सुथरेपन से मायने रखता है और इसका जो मापदंड है वो व्यक्ति विशेष से शुरू होके फिर समाज से होके देश और विश्व लेवल तक जाता है। व्यक्ति विशेष के लिए वो रोग मुक्त रहे, हर रोज़ नहाए, साफ सुथरा रहे। समाज के लेवल पे भी गंदगी का रोज़ निस्तारण होता रहे, गंदगी मुक्त रहे। वैसे ही देश और विश्व लेवल पे भी जो गंदगी का है उसका उचित निस्तारण हो सके और देश और विश्व उन्नति की ओर अग्रसर हो सके।
जी कि आप देख पा रहे हैं संधू साहब, आपने राजस्थान का परिवेश के अपन संदर्भ में बात करा तो आप एक ग्रामीण परिवेश की यदि बात करा तो आपने कन खेत है, खलियान है, एक गांव है और गांव में एक समूह के रूप में अपने गांव को एक विकास है और गांव का आउटर पर आपने कचरा प्रबंधन की एक व्यवस्था हमेशा देखभाल मिलती रही है।
और एक तरीका से यदि आप शहरी क्षेत्र की बात करें तो शहरी क्षेत्र में रोज सफाई की, सीवरेज की, यहाँ की सबकी एक व्यवस्था दी जाए। स्वच्छता आपको मूल मंत्र है, सरकार की जिम्मेदारी है कि स्वच्छता बनाए रखे, आम आदमी की जिम्मेदारी है कि वो स्वच्छता बनाए रखें। आप ग्रामीण क्षेत्र के एक बार बातचीत करते हुए ये बात में देखा तो ग्रामीण क्षेत्र में आपने किसान हैं, सामान्य तौर पर बठा का कृषि मजदूर हैं और श्रमिक लोग हैं या दिनचर्या का लोग हैं या पशुपालन के साथ में लोग जुड़े हैं, वहाँ सबकी जिम्मेदारी है कि एक अच्छी स्वच्छता रखें और ख़ुद भी स्वच्छ रहें, खूब मेहनत करें। तो गांव का लोग बहुत अच्छी मेहनत करें और अच्छी स्वच्छता में भी आपको योगदान करें, पशुओं को भी करें। आपको विषय यह है कि स्वच्छता ग्रामीण क्षेत्र में जो शुरू हुआ है बिका आटा आपने घर परिवार की कहीं जिम्मेदारी है, आपने महिलाओं भी कहीं तरीका से योगदान कर रही है और ग्रामीण क्षेत्र में गंदगी का कहीं कहीं कारण हो सके।
देखिए, ग्रामीण क्षेत्र में अगर हम वैसे आ, सफाई और गंदगी का पूरा कंसेप्ट को अगर समझें तो हम ये देखते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में शुरू से ही सफाई की प्रणाली, पुरानी जो व्यवस्था है, बहुत अच्छी मेंटेन्ड आती है। हम ये देखते हैं कि जो घर पे ग्रामीण एरिया में, कृषि एरिया में गोबर होता है, उसका नेचुरल कंपोस्ट बना के ही खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है। साथ के साथ साथ ग्रामीण एरिया में लोग भी सशक्त हैं। अब साथ में स्वच्छ भारत मिशन के तहत जो शौचालय बने हैं, खुले से शौच मुक्त का नारा लोगों तक पहुंचा है, लोग घर घर में शौचालयों का प्रयोग कर रहे हैं। उसके साथ साथ भी सफाई का बहुत बड़ा महत्व और योगदान बढ़ा है। साथ के साथ साथ हमारी महिलाओं का इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा है। जो पूरा ओडीएफ की मुहिम चली और अब ओडीएफ प्लस की मुहिम चल रही है ग्रामीण एरिया में, उसको ग्रामीण की महिलाओं ने ही आगे बढ़ के लीड किया है। आज भी हम जहाँ पे भी कार्य प्रणाली तैयार करते हैं, हमें महिलाओं से बहुत अच्छा सहयोग मिलता है और वो गाँव को निरंतर शौच मुक्त भी रख रही हैं और आगे आने वाली पीढ़ियों पीढ़ियों को भी प्रेरित कर रही हैं।
संतोष साहब, ग्रामीण क्षेत्र में जो गंदगी का आलम है, गंदगी हुए से क्या एक कई कारण रहे, जैसे कि आप खुले में शौच है, पशु की गंदगी है, मानव जनित भी गंदगी है, ये सब कारण आप कटा तक चेक कर पा रहे हैं। और विशेष तौर से जो खुले में शौच की जो प्रवृत्ति रही है, एक एक निदान के लिए अभी विशेष कई प्रयास रहे हैं अपने ग्रामीण क्षेत्र में।
देखिए, अगर हम ग्रामीण क्षेत्र में कचरे के बारे में समझना चाहें तो उसको ठोस और तरल कचरे में हम परिभाषित करते हैं। ठोस कचरे में हम जैविक कचरा और अजैविक कचरा की परिभाषा देखते हैं। जैविक कचरे में जैसे आपके पास गोबर का एक बहुत कंसेप्ट इम्पोर्टेंट है। अजैविक कचरे में हम देखते हैं प्लास्टिक हो गया, मेटल हो गया, इन सब इश्यूज़ का भी निस्तारण करना ज़रूरी होता है। तरल कचरे में आप समझते हैं कि घरों में जैसे रसोई घर से पानी निकलता है, उसको हम ग्रे वाटर कहते हैं। साथ में जो मलयुक्त पानी निकलता है उसको हम ब्लैक वाटर कहते हैं। तो ये विभिन्न सोर्सेज हैं जो आप, जिनको हम परिभाषित करते हैं जो गंदगी के विभिन्न कारण है। साथ के साथ अगर हम इसमें ध्यान दें, खुले से शौच मुक्त करने के लिए जो प्रयास रहे, पूरी मुहिम चली, दो अक्टूबर 2019 को पूरा देश खुले से शौच मुक्त हुआ। अब सरकार ने फरवरी 2020 से इसको खुले से शौच मुक्त रखने के लिए एक O D F plus two यानी ओ डी एफ टू अभियान चलाया हुआ है। उसमें इस ओ डी एफ की निरंतरता रखने के लिए समाज को फिर से जोड़ते हुए और कंटिन्यूअस लोगों में निगरानी का मैसेज रहे, लोगों में ओ डी एफ का मैसेज रहे, लोगों में इस लेवल का मैसेज रहे कि उन्हें स्वच्छता मेंटेन रखनी है और खुले में शौच नहीं करना है, उसमें ग्रामीण परिप्रेक्ष्य में बहुत अच्छा सहयोग मिल रहा है। और हमारा ये बहुत अच्छा फील्ड एक्सपीरियंस रहा है कि जहाँ जहाँ पे भी हमने स्वच्छ भारत मिशन का अभियान रन किया है, वहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से लोगों ने हमें बहुत अच्छा सपोर्ट और कोऑर्डिनेशन किया है।
जी, देश में प्रधानमंत्री जी मोदी जी के आगमन के बाद में एक क्रांतिकारी सोच समाज के स्तर पर लाई गई और ओडीएफ यानी खुलेआम शौच से मुक्ति के लिए भारत में, पूरा भारत में एक अभियान चलाया गया, राजस्थान में भी अभियान चलाया गया और राजस्थान में आज लगभग शत प्रतिशत स्थिति यह है कि आज आपने ओडीएफ यानी कि खुलेआम शौच की व्यवस्था अब नहीं है। लोग आपका शौच प्रबंधन महसूस कर रहे हैं और भी की उपयोगिता को प्रबंधन भी कर रहे हैं। आपने एक आवश्यकता है कि जहाँ शौच खुले में शौच नहीं जाए, इसके लिए हर घर में एक मैनेजमेंट दिए गए हो। गंदगी का कई रूप हैं, कई गंदगी का कारण भी हैं। अपन एक परमानेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जब भी आप गांव का विकास की कोई योजना बनावा तो भी के लिए एक परमानेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जब भी आप तैयार करा तो मैं एक सफाई की व्यवस्था को घटक भी हम जोड़ रखा। प्लानिंग में अपनी योजना में आज जरूर समावेश हुए कि स्वच्छता को विषय भी हम शामिल रहे। एक के बारे में आपके कहीं बात कह सको अपने प्लानिंग योजनाकार से और अपने ग्रामीण क्षेत्र का जो विकास करता है बालों से।
देखिए, अभी भारत सरकार के स्तर से स्वच्छ भारत मिशन फेज़ टू लॉन्च्ड है, उसमें O D F two campaign जैसे मैंने आपको कहा वो लॉन्च्ड है। उसमें हमारा यही एम है कि गांववार एक डी पी आर तैयार करके गांव को कैसे ओ डी एफ प्लस बनाना है, यानी ओ डी एफ तो था खुले में शौच मुक्त, ओ डी एफ प्लस है संपूर्ण गंदगी मुक्त क्षेत्र सर्जित करना। उसके लिए ओ डी एफ टू का जो ये कैंपेन चल रहा है और ओ डी एफ प्लस का ये कैंपेन चल रहा है, उसमें हम ये कर रहे हैं कि हर प्रत्येक गांव में लोगों से पार्टिसिपेटरी रूरल एक्टिविटीज़ के तहत लोगों से मिलके, लोगों से बात करके जान रहे हैं कहाँ कचरा इकट्ठा होता है, कहाँ गंदगी होती है, क्या उसका निस्तारण किया जा सकता है, कहीं कंपोस्ट पिट बनाई जा सकती है, कहाँ सोक पिट बनाया जा सकता है, कैसे गांव का जो कचरा इकट्ठा हो रहा है उसको एक सूटेबल तरीके से किसी तालाब में, स्थिरीकरण तालाब में स्वच्छ करके, साफ करके फिर से प्रयोग किया जा सकता है, या फिर उसे पौधों के लिए इरिगेशन के माध्यम में यूज़ किया जा सकता है। तो बहुत ही पार्टिसिपेटरी एक्टिविटी में और बहुत ही अच्छे तरीके से ये फेज़ टू का लॉन्च हुआ हुआ है और सभी गांवों को O D F plus campaign से जोड़ा जा रहा है और बहुत अच्छा रिस्पांस इसका फील्ड में आया है।
जी संधू साहब, यदि साथ साथ आप देखें तो शहरी विकास भी आपने तेज़ गति से हो रहा है, अपने शहरों का काफ़ी तेज़ गति से विकास है और शहरी में भी गंदगी का आलम की स्थिति एक अलग अलग तरीका के कारणों से देखने मिले, एक बटे भी एक सतत विकास की जरूरत है अपन।
अपन सर, बटे एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करवा की जरूरत है। अठे भी गंदगी का कुछ अलग कारण भले हो पर भी का निस्तारण करवा की जिम्मेदारी सरकार की भी है और पब्लिक की भी है, तो दोनों दोनों नहीं आप कहीं कह सका सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तौर पर आप कहीं कह सका।
देखिए, ये बहुत सही बात आपने कही कि शहरी क्षेत्र में जैसे जनसंख्या बढ़ रही है, आबादी बढ़ रही है, वैसे ही कचरा और गंदगी भी बढ़ रही है और उसका उचित निस्तारण हो ये बहुत ज़रूरी है। इसके लिए अगेन फिर से पार्टिसिपेटरी एक्टिविटी करते हुए पूरे शहरी क्षेत्र में वार्डों के लोगों को जोड़ते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है इस तरीके से कि घरों में शौचालय हो, साथ साथ जहाँ शौचालय नहीं बन सकते हैं वहाँ कम्युनिटी टॉयलेट्स बन सकें, जहाँ कम्युनिटी टॉयलेट्स के साथ साथ और इंडिविजुअल टॉयलेट्स बन जाएंगे, जो घरों से निकल रहा है मलयुक्त कीचड़ उसको उसका भी निस्तारण करने के लिए एफएसटीपी भी सरकार लगा रही है। तो ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर विभिन्न योजनाओं के तहत बनाए जा रहे हैं। विभिन्न योजनाएं जैसे फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन है, स्टेट फाइनेंस कमीशन है, विभिन्न योजनाओं के तहत सरकार कोशिश कर रही है कि ऐसे स्ट्रक्चर्स तय हों जो इनका उचित निस्तारण कर सकें। पर इसमें आम जनता से सहयोग की अपेक्षा है कि वो भी इस अभियान से जुड़ें और कहीं ना कहीं जो स्वच्छता का मैसेज है हर घर तक पहुंचे।
स्वच्छता के लिए जरूरी है कि आपने जन सहभागिता भी के साथ बतरी जुड़े, आम आदमी भी ये महत्व न समझे कि स्वच्छता में भी कोई पूरा योगदान है। यदि भी कोई योगदान नहीं रही तो अल्टीमेटली एक का माध्यम से सारा समाज ने भी त्रासदी भुगतना पड़े। आपन सब भी भागीदार हैं, अपन सबने स्वच्छता का एक विशेष योगदान अपन करना चाहिए। एक संतोष साहब बात यह है कि जब आप एक विकास करवा लगा तो आपने विकास को कुछ पार्ट बहुत अच्छा सेंट्रलाइज तरीका से तो बहुत अच्छा हो जाए, लेकिन दूर दराज की बस्ती में जो वहाँ का कमजोर वर्ग का लोग जो विका जो विका पार्ट हैं, रिहायशी हैं, वहाँ तक वो बतरा विकास का साधन पहुँच कौन पावे। जबकि जरूरी तो ये है कि अपन सबके साथ में जो भी अपन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करा वो सब तक पहुँचे, रेस्पेक्ट ऑफ गरीब और अमीर के बीच में। यदि दूरी और नज़दीक के बीच में बात करें तो सेंट्रलाइज शहर के बीच में तो अच्छी व्यवस्था हो जाए, लेकिन बाहरी जो आउटडोर है बीम अतरी व्यवस्था कौन कर पावा। तो ये भी एक की विसंगति है, इन्हें भी दूर करवा अपन विचार करना चाहिए।
बिल्कुल, आपने सर बिल्कुल सही फरमाया कि जो गंदगी मुक्त करने का हमारा संकल्प है उसमें जब तक सारे क्षेत्रों को साथ नहीं जोड़ा जाएगा, सभी लोगों और वर्गों तक उचित इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं पहुंच पाएगा, गंदगी का उचित निस्तारण नहीं हो पाएगा, तब तक हम अपने आप को स्वच्छ भारत आइडियल रूप से नहीं कह पाएंगे। इसलिए बहुत ज़रूरी है जो आपने बात की सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रूप में भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इन क्षेत्रों को भी जोड़ते हुए, इनकी प्लानिंग करते हुए, और सरकार के स्तर से भी विभिन्न रूपों से प्रयास किया जा रहा है, विभिन्न योजनाओं के माध्यम से प्रयास किया जा रहा है कि इन क्षेत्रों तक लोगों को भी जागरूक करते हुए, उन लोगों को भी जोड़ते हुए इन योजनाओं से वहाँ तक सरकार की योजनाओं का क्रियान्विति की जाए।
स्वच्छता के साथ में सरकार की एक जिम्मेदारी है और सरकार की जिम्मेदारी में कि वह संसाधन उपलब्ध करावे। संसाधन उपलब्ध करावे एक के लिए सरकार की जिम्मेदारी तय होनी चाहिए। और एक दूसरी आवश्यकता है कि निगरानी की भी, भी की बतरी ही जरूरत है कि जो आपने संसाधन उपलब्ध हैं, आदमी काम कर रहे हैं, बस सही ढंग से कर पा रहे हैं, कौन कर पा रहे हैं, और हर आदमी तक वह संसाधन की पहुंच सही हो रही है कौन हो रही है, एक एक निगरानी की भी जरूरत है। निगरानी तंत्र की सख्त आवश्यकता अपने देश में अनुशासन बनावट जरूरी रही है। निगरानी का संदर्भ में राज्य सरकार के लिए कहीं कह सको, सरकारी नियंत्रण के बारे में कहीं कह सको।
देखिए, निगरानी बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहा है। जो पहले भी 2 अक्टूबर 2019 में जब हमने, अ, उस डेट को हमने पूरे देश को ओडीएफ घोषित किया था, तो उसमें निगरानी समितियों का बहुत ही इफेक्टिव इम्पोर्टेंट रोल रहा था। गांव-गांव स्तर पर निगरानी समितियां बनी, जिसमें वहाँ के वार्ड पंच जुड़े, वहाँ के लोकल लोग जुड़े, वहाँ के प्रबुद्ध जनप्रतिनिधि जुड़े। उनके हर रोज़ मॉनिटरिंग और फॉलोअप से ही ये सुनिश्चित हो पाया कि खुले से शौच मुक्त का ये प्रोग्राम हमारा सक्सेसफुल रूप से एग्जीक्यूट हो पाया। तो निगरानी समितियों का आज भी उतना ही इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि आज हम ओडीएफ मुक्त हो चुके हैं, ओडीएफ, अ, स्टेटस हमने अचीव कर लिया है। पर ओडीएफ मेंटेन्ड रहे और आगे भी हम ओडीएफ के रूप में ही चल सकें और आगे भी स्वच्छता का लेवल मेंटेन रहे, निगरानी समितियों का एज यूजुअल पुराना इंपॉर्टेंट रोल मेंटेन्ड है अभी भी।
समझो साहब, एक और देखभाल अपन मिले कि ग्रामीण क्षेत्र की कहो चाहे बात आपने शहरी क्षेत्र की कहो, आपने कन सीमित संसाधन बहुत हैं। जहाँ पर पानी की बात करा, पानी का छोटा छोटा तालाब, छोटी छोटी तलाई आपने बीच में मौजूद मिले हैं, जहाँ थोड़ा थोड़ा पानी हर समय बरसात के अंदर भर जाए। पर जिन बरसात को मौसम ऑफ है, जिसके पाछे सब लोग भी एकमात्र संसाधन पर यूज के लिए आश्रित हो जाएं। जानवर भी बैठे आवे तो मनुष्य भी बैठे जा रहा, आपका दैनिक काम ने बैठे पूरी करे, कपड़ा धोना, नहाना धोना, जानवर ने पानी पिलावो और भी जो भी, भी कोई यूज़ कर सके एक आवश्यकता के तौर पर बैठा होता रहे। जल संसाधन दूषित नहीं है, इसकी भी आपने एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि वो एकमात्र पानी को संसाधन यदि दूषित हो तो निश्चित रूप से मैं बीमारियों से ग्रसित हो जाऊंगा और माने ऐसी बीमारियों से भी, उम, फे-, अ, सामना करना पड़ सके जो इलाज के लायक भी नहीं रहे और बड़ी गंभीर बीमारियों के रूप में अपन मिले। पानी ना आप स्वच्छ रख सका, जो छोटी तलाई से लेकर बड़े तालाब से लेकर के और जो आपने जलापूर्ति का संसाधन है बठा तक गंदगी को आलम ना पहुंच सके, तो इसके लिए आपको काई बा-, काई विचार है?
देखिए, ये बहुत ज़रूरी है कि जो हमारे जल संसाधन हैं उनको साफ स्वच्छ रखा जाए। और जब हम लोग इस पूरे स्वच्छ भारत मिशन की भी एग्जीक्यूशन कर रहे हैं, ये नेसेसरी है कि गांव-गांव में और शहर-शहर में जब ये एक्टिविटी संचालित हो तो जहाँ पे भी कचरे का निस्तारण हो वो एक उचित दूरी से हो, अ, इन वाटर सिस्टम से। ऐसा ना हो कि आपका गंदगी का निस्तारण इन पानी के सोर्सेस के क्लोज हो, उसके कारण वो पानी सोर्स दूषित हो जाएगा और कहीं ना कहीं आसपास की पब्लिक बीमार होगी और कहीं ना कहीं वहाँ रोग फैलेगा। तो ये बहुत नेसेसरी है कि हम जब प्लानिंग करें गाँव की, और गाँव की प्लानिंग बहुत अच्छे रूप से गूगल मैप्स और गूगल अर्थ के सिस्टम से की जा रही है, जहाँ पे आधुनिक टेक्निक्स के साथ हम लोग गांव में प्लान कर रहे हैं कि कहाँ नाली बननी चाहिए, कहाँ पानी निस-, निस्तारित होगा।
पर हम उसमें ये ज़रूर ध्यान रखें जो हमारे पारंपरिक सोर्स हैं पानी के, उनसे हम ऐसे एरियाज़ को दूर रखें, ऐसा पानी का गंदे गंदे पानी का डिस्पोजल उनके क्लोज ना हो, ताकि इनकी जो इम्पोर्टेंस है वो ग्रामीण और शहरी परिप्रेक्ष्य में मेंटेन रहे।
समझो साहब, पानी पानी ने दूषित करवा में एक सबसे बड़ा योगदान आंको केमिकल यूज़ को भी है, जो उद्योग धंधा में बहुत ज़्यादा उपयोग करे जा रहे हैं। वह आपकी आवश्यकता के लिए उपयोग करे, लेकिन बी का पानी को जब डिस्पोजल करे तो वहाँ का सामान्य पानी के साथ ही भी प्रवाहित कर दे, वहाँ का आई नदी नाला में भी पानी ने डिस्पोज कर दें। ये कठा तक उचित है और पर कहीं प्रतिबंध वैसे क्या है?
देखिए, इसमें सरकार ने विभिन्न ऑलरेडी नियम और रेगुलेशंस जारी करके इन इंडस्ट्रीज़ और इन फैक्ट्रीज़ और एस्टेब्लिशमेंट्स को पाबंद किया है कि वो जब भी पानी डिस्चार्ज करेंगे तब उस पानी को ट्रीट करके और अप्रोप्रिएट सीओडी लेवल पे ही पानी को डिस्चार्ज करेंगे। ऐसे नहीं है कि वो किसी भी पानी के स्तर को कहीं पे भी पानी के साथ डिस्चार्ज कर सकते हैं। तो ऑलरेडी रूल्स और रेगुलेशन एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट और विभिन्न अधिनियमों के तहत बने हुए हैं। इनकी नेसेसरी है कि कठोर रूप से फील्ड पे पालना हो और साथ में नेसेसरी है कि पोल्यूशन विभाग, पुलिस विभाग, साथ में अन्य विभागों के साथ इसकी जॉइंट टीम्स बना के फील्ड में इसकी क्रियान्विति देखी जाए। तो बहुत नेसेसरी आपने विषय उठाया है, पर इसमें फील्ड में क्रियान्विति और इफेक्टिव एक्शन की बहुत ज़रूरत है।
उद्योग जगत की भी बराबर भूमिका है कि वह आपके एक गंदगी का बांके नाम से लागबाड़ा ई ई ब्लेम ने वह दूर कर रखा है। खुद ही आपका स्तर पर बिना पानी जो आपका अठासो डिस्पोजल हो रहे है, जो केमिकल पानी है या सादा पानी है या जो भी फैक्ट्री के कारण से प्रदूषित पानी है, बिन खुद भी को उपचार कर और फिर बिन बारे छोड़े, तो मैं समझा सकता उद्योगपतियों की भी बहुत बराबर भूमिका है और निगरानी तंत्र की तो फिर प्रभावी भूमिका होगा कि अपनी आवश्यकता है जो आप बता रहे हैं। इसके साथ साथ में एक ज़रूरी है कि ये पानी के साथ साथ आपने आवश्यकता रहे कि ई काल कारखाना यानी उद्योग जगत से अपनी हवा ने भी बहुत प्रदूषण मिले, धुआं से और भी का प्रोडक्ट्स हैं या कार्बन डाइऑक्साइड का निकालने से काफ़ी परेशानी, वायु प्रदूषण में भी, भी को बढ़ोतरी काफ़ी देखभाल मिल रही है। तो वायु प्रदूषण में भी ई उद्योग धंधा की बहुत बड़ी एक भूमिका है, प्रदूषण बढ़ावा की, बिन दूषित करवा की। तो ई पर कई तरीका से चेक हो रही है, नया तरीका से कहीं औद्योगिकरण हो तो जा रहे है कि प्रदूषण भी नहीं और उद्योग भी अपनी आवश्यकता है जो अपने साथ बनी रहे।
देखिए, आपने फिर बहुत ही एक ज़रूरी मुद्दा है ये सर, और इसकी इम्प्लीमेंटेशन में हमें ये ध्यान रखना है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, ग्लोबलाइजेशन हो, विकास भी हो, पर वो विकास सस्टेनेबल हो। ऐसा विकास ना हो जिसके कारण जल या वायु या धरती पोल्यूट हो जाए, उसका विकास का कोई अर्थ नहीं होगा। तो जो आपका विकास के मायने हैं उसमें हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं। इसमें यही कंसेप्ट है कि जो उद्योग है वो अपनी कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए अपनी समाज के प्रति एक उत्तरदायित्व समझें कि जो समाज से वो इनपुट रिसोर्सेज प्रयोग कर रहा है, उस रिसोर्सेज को वो उचित रूप से फिट फॉर ह्यूमन कंजम्पशन ज़रूर रखे। ऐसा ना हो कि वो उसको दूषित करके, प्रदूषित करके छोड़े। सरकार ने तो इसके लिए नियम बनाए हुए हैं, नियमों की पालना भी हो रही है, पर इसमें समाज और कॉरपोरेट जगत का जुड़ना आवश्यक है और उनके रूप पे, उनके लेवल पे मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी के रूप में इसमें कंट्रीब्यूशन करना अति आवश्यक है।
जी, तो अपन देख रहे हैं कि भाई आपने जल प्रदूषण हो, चाहे वायु प्रदूषण हो, चाहे आसपास की गंदगी का कोई कारण हो, जिनमें कुछ कारण हैं अपने खुद के जो जुड़े हुए हैं, जो अपने घर परिवार से, समाज से, अपने गांव से जुड़ी हुई व्यवस्था है, कुछ आपने औद्योगिकरण के कारण से हैं, कुछ आपने ट्रैफिक की वजह से भी एक काफ़ी वायु प्रदूषण में बड़ा योगदान है। ट्रैफिक में भी बड़ा अच्छा सुधार भी कराया जा रहा है, बाकी के बारे में आप अपने दर्शक बहन और बताओ चाह रहे हैं।
देखिए, ट्रैफिक के लेवल पे आजकल ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम्स तैयार किए जा रहे हैं विभिन्न सिटीज़ में। अब ये तैयार किया जा रहा है मॉडल कि कौन सी ऐसी सड़कें हैं जहाँ पे ट्रैफिक अमूमन बहुत ज़्यादा हाई रहता है, कहाँ पे प्रदूषण का लेवल हाई हो रहा है। और हमने विभिन्न पैरामीटर्स जैसे आपके जिसमें एयर, एयर क्वालिटी इंडेक्स भी एक पैरामीटर है जिससे हम नापते हैं कि पोल्यूशन का क्या स्तर है। अगेन ट्रैफिक के समस्या का उचित निस्तारण करने के लिए सरकार के स्तर से विभिन्न प्रयास किए जा रहे हैं और वो ये भी बताया जा रहा है कि आप कैसे इस एयर पोल्यूशन का उचित निस्तारण करते, कर सकते हैं। जैसे आप प्लांटेशन कर सकते हैं, आप रोड्स का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, फिर आप ट्रैफिक का मैनेजमेंट और डाइवर्जन प्रॉपर कर सकते हैं ताकि सभी जगह पे ऐसा, ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न ना हो कि एयर पोल्यूशन का लेवल अनकंट्रोलेबल हो जाए या एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ख़राब हो जाए।
और इसके साथ साथ अ, सरकार का ये प्रयास भी रहा है कि अब इलेक्ट्रिक वाहन में एक वरीयता दी जा रही है। दूसरो आपने जो प्रदूषण को लेवल हो भी में भी शायद सुधार करता है। भारत वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स का लेवल तक अभी जो वाहन बन रहे हैं अब हम भारत सिक्स लेवल का नॉर्म यूज़ करे जा रहे हैं। ये भी आपने प्रदूषण कम करवा में उपयोगी है।
देखिए, ये सारे एमिशन नॉर्म सरकार हर समय समय पे रिवाइज करती रहती है। ये इसीलिए कि लोगों में अवेयरनेस आए और साथ में पॉल्यूशन को कंट्रोल किया जा सके और बेहतर क्वालिटी के इंजन्स और बेहतर क्वालिटी के ऑटोमोबाइल्स तैयार हों। इसलिए ये बहुत क्रूशल है कि इन एमिशन नॉर्म्स की फील्ड पे अच्छे से पालना हो और इसी अनुसार कार मैन्युफैक्चरर्स और ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स भी मैन्युफैक्चरिंग करें so that in emission norms का पालना अच्छे से हो।
आप हम बात कर रहे हैं प्रदूषण के साथ में, एक स्वच्छता के साथ में आप बातचीत शुरू करिए। यदि ये स्वच्छता का नॉर्म आप यदि योगदान नहीं करा, जन सामान्य आपको योगदान नहीं करे, सरकार आपको पार्टनर अच्छे तरीका से निर्वाह नहीं कर रही है, तो निश्चित रूप से आप गंभीर बीमारियों का शिकार हो जाओगे। स्वच्छता के साथ स्वस्थता जुड़ी है। यदि मैं स्वच्छता पर अतरो ध्यान नहीं दिया जाए कि आप बातचीत कर रहे हैं, तो अपना स्वास्थ्य पर कहीं कहीं गंभीर तरीका का असर अपन देखने मिल रहे हैं। एक अपना दर्शक बहन एक अपन दिखावो चाह रहे हैं कि यदि स्वच्छता के साथ योगदान नहीं करा तो कहीं भयावह स्थिति है अपने स्वास्थ्य की।
देखिए, स्वच्छता स्वस्थता से शुरू से लिंक्ड है। इसके बारे में हम कंटिन्यूसली न्यूज़पेपर, हम कंटिन्यूसली आर्टिकल्स में पढ़ते आए हैं और इसमें मुझे लगता है कई तरीके की बीमारियां भी फैल रही हैं और कॉमन व्यक्तियों को भी आजकल इन बीमारियों का आभास है।
हमारे कई तरीके की बीमारियां फैल रही हैं।
ये पाया जा रहा है कि जहाँ पे स्वच्छ भारत मिशन में जहाँ जहाँ अच्छे से खुले से शौच मुक्त की एक्टिविटीज़ की गई, साथ साथ ओडीएफ कैंपेन अच्छे से किया गया, वहाँ मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया इन सब की समस्या बहुत कम हो गई। और जो पहले भयावह रूप में यहाँ पे हानि होती थी, मृत्यु होती थी, उसमें भी बहुत ड्रॉप हुआ है। ये बहुत नेसेसरी है। ये आंकड़े खुद में ही बताते हैं कि कैसे स्वच्छता स्वच्छता से लिंक्ड है और अपने आप में जैसे ही सफाई क्रिएट होती है किसी एरिया में, ना सिर्फ लोग वहाँ के स्वस्थ होते हैं, वहाँ की ओवरऑल जीडीपी, वहाँ का ओवरऑल ओवरऑल इफेक्टिवनेस उस पब्लिक की बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होती है। ये डायरेक्टली ऑब्जर्व्ड पैरामीटर और ये साइंटिफिकली प्रूवन स्टडी है।
ये अपन देखा कि जब स्वच्छता के तरफ आप ध्यान दें तो अति गंभीर बीमारियों के साथ में बहुत सारी आपनी समस्या दूर हो जाए। जब आप स्वच्छ रहा तो आपनी बहुत सारी बीमारियां तो वहीं दूर हो जाए, पर यदि अपन नहीं करा तो कैंसर, चर्म रोग, पेट की बीमारी और बहुत सारी बीमारियां जो साहब भी बता रहे अपन, आज सब बीमारियों से अपन मुक्ति मिल जाए। तो अपन स्वच्छता के साथ में स्वच्छता रखनी है। पहले सुख निरोगी काया की भूमिका यदि अपन निभानी है तो अपन स्वच्छता के साथ में जोड़ रखनी है। एक एक के अंदर चिकित्सा विभाग की तरफ से भी अपन कहीं योगदान मिल सके कि जो गंदगी है, हॉस्पिटल्स की गंदगी है, बिना अपन के दूर रख सका और बांको कतरो अपन अनिवार्य रूप से उपयोग भी जरूरी है इस चीज़ के लिए।
देखिए, इसमें बहुत आपने इम्पोर्टेंट विषय हाईलाइट किया। ये बायोमेडिकल वेस्ट जो है, इसमें चिकित्सा विभाग का अहम महत्वपूर्ण योगदान है। जो हॉस्पिटल्स में ड्रग्स यूज़ होती हैं, सिरिंजेस यूज़ होती हैं, नीडल्स यूज़ होती हैं और भी जो आपके नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, उसका सारा पैकिंग जो है रेड पैकेट में किया जाता है। ये लाल पैकेट्स को डेली मेडिकल और हेल्थ डिपार्टमेंट विभाग हर रोज़ इनका निस्तारण करने के लिए जिम्मेवारी रहती है। इनका भी उचित निस्तारण नेसेसरी है बिकॉज़ ये केमिकल्स बहुत डेंजरस होते हैं और अगर ये बिना ट्रीटमेंट के या प्रॉपर डिस्पोजल ना हो तो कॉमन पब्लिक के लिए बहुत डेंजरस हो सकता है। तो मेडिकल विभाग की तरफ से बहुत नेसेसरी ये एक्टिविटी की जाती है और इसमें डेली ही बायो मेडिकल वेस्ट का डिस्पोजल किया जाता है।
तो देखो दर्शक भाई, आपने विषय है कि आपने स्वच्छता रखी जाए, आप अपना उद्योग धंधा ने स्वच्छ तरीका से आप मन बढ़ावा पनपावा, क्योंकि भी अपनी आवश्यकता है, अर्थव्यवस्था में गतिशीलता रखें। और जो संस्था अपन स्वस्थ रख बैठे तैयार है वह खुद भी अच्छा से प्रदूषण मुक्त रहे, वे की गंदगी को भी डिस्पोजल सही ढंग से रहे। अपना दर्शक भाई ने एक छोटो सा संदेश स्वच्छता और स्वस्थता के बीच में।
देखिए, स्वच्छता और स्वच्छता के लिए मैं संदेश ये देना चाहूँगा कि आप लोग सब समझते हैं कि पहला सुख निरोगी काया है और स्वच्छ राजस्थान और स्वस्थ राजस्थान के हम संकल्प से आगे बढ़ रहे हैं। और इस संकल्प में ही अगर हम ये समझें कि ना सिर्फ हम लोग बीमारियों से बचेंगे, हम रोग मुक्त रहेंगे, हम खुद के लिए भी एक उन्नत जीवन परिकल्पना कर सकते हैं और आने वाले समाज को और आने वाले हमारी पीढ़ियों को भी एक सुंदर साफ स्वच्छ समाज दे सकते हैं जो उनके विकास के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होगा। मैं आशा नहीं, मेरे को विश्वास है कि संपूर्ण भारतवासी और राजस्थानी इसमें, इस मुहिम में जुड़ेंगे और अपना अमूल्य योगदान देंगे।
संधू साहब, आप हमारे कार्यक्रम में पधारे और अतरी बढ़िया जानकारी मौके दर्शक भाइयों के बीच में शरीक करी। दर्शक भाइयों, स्वच्छता को साथ स्वस्थता सु अंतर संबंध है और आंके साथ में जो आप अपना स्वास्थ्य की जो कामना कर सका, जो स्वस्थ देश की कामना कर सका, स्वस्थ प्रदेश की कामना कर सका, स्वस्थ राजस्थान की बात कर सका, बस सारी टिके आपने स्वच्छता पर। आपने इस संदेश के साथ में आज की वार्ता में अठे विराम देवा। अगली चौपाल में नई चर्चा के साथ फिर हाजिर हो जाए। जब तक के लिए विदा, धन्यवाद।